Hey guys, welcome back to my channel drama series. Part 15 तक की स्टोरी आपको पिछले वीडियो में बता चुकी हूँ, जिसका लिंक आपको मेरे वीडियो सेक्शन में मिल जाएगा। पिछले एपिसोड में हमने देखा था कि रोज करण को बता देती है कि वो उससे बहुत प्यार करती है, लेकिन अब बहुत देर हो चुकी है और वो अब अलग हो चुके हैं और इन सब का अब कोई मतलब नहीं है। और रोज ये कहकर वहाँ से चली जाती है और बेचारा करण ये सब देखता ही रह जाता है। आगे करण काम में बहुत ही मेहनत करता है और उसकी मेहनत रंग भी लाती है और उसकी कंपनी पर लगे सारे इल्ज़ाम खत्म हो जाते हैं और उसकी कंपनी पहले की ही तरह साफ सुथरी हो जाती है। आगे एक साल का लीप आ जाता है तो करण अपने काम में बहुत ही माहिर हो जाता है और उसके पापा अपने बेटे की ऐसी परफॉर्मेंस देखकर तो फूले नहीं समाते। आगे बेचारा करण थक हार कर घर आता है तो उसके पापा कहते हैं जाकर रूम में सो जाओ और कल सुबह जल्दी उठना क्योंकि हमें कहीं जाना है। तो करण कहता है कहाँ जाना है, क्या कोई डील करने? तो नकुल कहता है कोई डील करने नहीं जाना, हम कल रोज के घर जा रहे हैं क्योंकि उसके घर शादी है ना। तो करण जैसे शादी का नाम सुनता है तो उसे लगता है कि रोज फिर से शादी कर रही है। इधर नकुल और उसकी फैमिली उस शादी के बारे में बात कर रहे होते हैं तो नकुल निम्मी को कहता है रावत ने हमारी बहुत हेल्प की थी, इसलिए उसके लिए अच्छे से गिफ्ट लेकर जाना। तो निम्मी कहती है पापा आप टेंशन मत लो, मैं सब कुछ संभाल लूंगा। इधर जब करण रावत का नाम सुनता है तो उसे लगता है कि रोज की शादी रावत से हो रही है। तो बेचारा करण ये सब सुनकर तो और पगला ही जाता है और कहता है मैं नहीं जाऊंगा। तो नकुल कहता है तुम ऐसा कैसे कर सकते हो, उन्होंने बड़े प्यार से हमें बुलाया है और हमने कहा है कि हम पूरी फैमिली आएंगे। तो करण कहता है मैं नहीं जाना चाहता तो नहीं जाना चाहता, और करण ये कहकर वहाँ से चला जाता है। तो निम्मी ये सब देखकर बहुत ही खुश हो रही होती है। इधर करण को ये सोच सोच कर पूरी रात नींद नहीं होती कि रोज रावत से शादी कैसे कर सकती है जबकि वो उससे प्यार करती है। और बेचारा यही सब सोच सोच कर पूरी रात पगला रहा होता है और इधर से उधर कर रहा होता है। अगली सुबह नकुल अपनी फैमिली को लेकर रोज के घर जाता है तो कोमल को वहां पर आकर बहुत ही अच्छा लगता है और वो वहां पर एंजॉय करती है। तो बुआ कोमल कहती है तुम्हारा नालायक बेटा कहाँ पर है, वो नहीं आया। तो निम्मी कहती है आंटी आप उसकी टेंशन मत लीजिए, वो कुछ देर में यहाँ पर टपकता ही होगा। कि तभी वहाँ पर नोप आ जाता है और निम्मी से बात करने की कोशिश करता है, पर निम्मी उसे एटीट्यूड दिखाती है क्योंकि यहाँ पर नोप की ही गलती होती है। नोप ने एक हफ्ते से निम्मी को कॉल नहीं किया होता है और ना ही उससे अच्छे से बात की होती है, जिस वजह से निम्मी उससे गुस्से में रहती है। लेकिन नोप उसे मना लेता है और इन दोनों का भी पैचअप हो जाता है। आगे रावत दूल्हे की तरह सजकर नीचे आता है और अपनी दुल्हन का वेट कर रहा होता है कि तभी वहाँ पर करण आ जाता है और कहता है ये शादी नहीं हो सकती, तुम्हारी होने वाली दुल्हन मेरी दुल्हन है और हम दोनों का बहुत ही गहरा रिश्ता है, इसलिए ये शादी तो मैं होने नहीं दूंगा, चाहे तुम कुछ भी कर लो। और करण रावत को खींचकर एक मुक्का मारता है, वो भी सबके सामने। तो ये सब देखकर तो सारे लोग पूरी तरह दंग रह जाते हैं कि तभी वहाँ पर नूना आ जाती है और कहती है मैं तुम्हारी कब हुई और हम दोनों के बीच कौन सा रिश्ता है। तो करण ये सब देखकर तो पूरी तरह शॉक्ड हो जाता है कि रावत की शादी नूना से हो रही है, ना कि रोज से। और बेचारा करण सबके सामने बेवकूफ बन जाता है कि तभी उधर से रोज आती है। तो करण रोज को इस तरह देखकर तो पूरी तरह हैरान ही होता है। आगे नूना और रावत की शादी की रस्में स्टार्ट हो जाती है।
तो करण रोज को कहता है, मुझे तुमसे कुछ बात करनी है, मेरे साथ चलो। तो रोज कहती है, तुम कहाँ ले जा रहे हो? तो करण कहता है, तुम अब मेरी हो और मैं तुम्हें जहाँ पर भी लेकर जाऊँ तुम्हें चलना होगा। और करण रोज को वहाँ से लेकर चला जाता है। तो उसकी सारी फैमिली ये सब देखकर बहुत खुश होती है। आगे करण रोज को मना लेता है और फाइनली इन दोनों का भी पैचअप हो जाता है और इन दोनों की फिर से शादी होती है, पर उसे दिखाया नहीं जाता। आगे सारे लोग फैमिली डिनर कर रहे होते हैं तो रोज और करण एक साथ बहुत ही खुश होते हैं और दोनों साथ में ढेर सारी फोटो क्लिक करवाते हैं। इधर निम्मी एक गेम डाउनलोड कर रही होती है तो नोब कहता है, तुम क्या कर रही हो? तो निम्मी कहती है, मैं गेम डाउनलोड कर रही हूँ। और निम्मी नोब से अच्छे से बात नहीं करती, शायद इन दोनों में फिर से लड़ाई हो गई होती है। इधर नकुल और कोमल उन दोनों को एक साथ देखकर बहुत ही खुश हो रहे होते हैं और कोमल की तो नजर ही नहीं हट रही होती है अपने बेटे और बहू से। आगे नोब करण के पास जाता है और नोब करण से बहुत ही अच्छे से बात करता है। तो रोज ये सब देखकर हैरान होती है और कहती है, तुम दोनों इतने फ्रेंडली कैसे बात कर रहे हो, क्या तुम दोनों का पैचअप हो गया, ये चमत्कार कैसे हो गया? तो करण कहता है, मैंने अपनी बहन देकर इसके साथ डील की और इसने अपनी बहन देकर मेरे साथ डील की, तो इसी तरह हम दोनों में दोस्ती हो गई। और करण ये कहकर वहाँ से चला जाता है। तो निम्मी को बहुत ही गुस्सा आता है अपने भाई पर और इन्हीं सब चक्कर में निम्मी नोब के करीब आ जाती है। तो बेचारी शर्माकर वहाँ से चली जाती है। तो नोब कहता है, इसमें शर्माने वाली क्या बात है, ऐसा थोड़ी है कि हमने ये सब नहीं किया है। आगे सारी फैमिली एक साथ डिनर करती है और एक साथ खूब गप्पे लड़ाती है और सारे लोग अपने अपने पार्टनर के साथ बहुत ही खुश होते हैं और उनकी लाइफ में अब कोई परेशानी नहीं होती। आगे करण और रोज अपने रूम में जाते हैं और रोमांटिक होने ही वाले होते हैं कि तभी वो देखते हैं कि उनके सारे दोस्त वहीं पर खड़े हुए हैं। तो करण कहता है, तुम लोग यहाँ पर क्या कर रहे हो, क्या तुम लोगों को अपने घर नहीं जाना? तो वो लोग बहाना बनाने लगते हैं और उन दोनों को टीस करने लगते हैं। तो करण उन लोगों को अपने रूम से धक्के मार के बाहर भेज देता है और उसके बाद रोज के साथ रोमांटिक होने की कोशिश करता है। लेकिन दूसरी तरफ वो लोग भी सुधरने वालों में से तो बिल्कुल भी नहीं होते और वो लोग दरवाजे पर कान लगाकर उन लोगों की सारी बातें सुन रहे होते हैं और एक दूसरे से लड़ भी रहे होते हैं, मैं सुनूंगा, मैं सुनूंगी। और इसी बात पर यहाँ पर सब में लड़ाई हो रही होती है। इधर रोज को बाहर से कुछ आवाजें आ रही होती है तो रोज दरवाजा खोल देती है तो वो लोग सीधा नीचे ही गिर जाते हैं। तो रोज ये सब देखकर तो पूरी तरह शॉक्ड हो जाती है। तो वो लोग बहाना बनाकर वहाँ से भाग जाते हैं। आगे करण रोज के साथ रोमांटिक होने की कोशिश करता है पर रोज भागने की कोशिश करती है। वेल आपको यहाँ पर इन दोनों की खट्टी मीठी नोक-झोंक भी देखने को मिलेगी। अगली सुबह रोज खाना बना रही होती है तो निम्मी और कोमल दोनों ही रोज को टीस करने आते हैं कि कल रात उन लोगों के बीच क्या हुआ, कि तभी वहाँ पर नूना भी टपक पड़ती है और वो भी रोज को चिढ़ाने लगती है। तो बेचारी रोज उन लोगों के सवालों से और उन लोगों की नज़रों से पूरी तरह परेशान हो जाती है। आगे सारे लोग मिलकर एक साथ डिनर करते हैं। तो नकुल सबको बताता है कि रोज़ भी अब हमारे साथ हमारी कंपनी में काम करेगी और नोब भी हमारे साथ हमारी कंपनी में काम करेगा क्योंकि इसकी फैक्ट्री पूरी तरह स्टेबल हो चुकी है, इसलिए अब से नोब भी हमारे साथ काम करेगा। तो सारे लोग ये सब सुनकर बहुत ही खुश होते हैं। तो नूना अंकल को कहती है, अंकल क्या आप मेरे पति को भी अपनी कंपनी में जॉब दे सकते हैं? तो नकुल कहता है, क्यों नहीं, रावत ने हमारी इतनी हेल्प की है तो मैं इसके लिए इतना क्यों नहीं कर सकता, मैं रावत को भी अपनी कंपनी में जॉब दूंगा। तो करण ये सब सुनकर खुश हो जाता है और कहता है रावत तुम्हारी पुरानी जॉब बिल्कुल भी अच्छी नहीं थी, तुम्हें कुछ नया करना चाहिए था, चलो अब हमारे साथ काम करो, हमें बहुत ही मजा आएगा तुम्हारे साथ काम करके। तो रावत कहता है ठीक है। आगे नकुल करण को कहता है क्या तुम रोज के साथ काम कर पाओगे? तो करण कहता है ऐसा क्यों पूछ रहे हो पापा? तो नकुल कहता है क्या तुम अपने पर्सनल और प्रोफेशनल मैटर को अलग अलग रख पाओगे? तो करण कहता है पापा आप कैसी बात कर रहे हो, मैं बहुत ही जिम्मेदार हो गया हूँ, मैं अपने पर्सनल और प्रोफेशनल मैटर को अलग अलग रखता हूँ, इसलिए आप टेंशन मत लीजिए, मैं कभी भी अपने पर्सनल और प्रोफेशनल मैटर को मिक्स नहीं करूंगा। तो नकुल कहता है ये तो फिर अच्छी बात है, मेरे प्यारे बच्चों कल से काम पर लग जाओ, ठीक है। आगे रावत, करण और नोब तीनों ही गोल्फ खेलने जाते हैं। तो नोब कहता है क्या तुम सच में अपनी वाइफ के साथ काम करके इतने खुश हो? तो करण कहता है तो इसमें दुखी होने वाली बात कौन सी है, अच्छा ही तो है, हम अपने लाइफ पार्टनर के साथ और ज्यादा टाइम स्पेंड कर पाएंगे और ऑफिस में भी साथ होंगे। तो नोब कहता है क्या सच में इतना ही अच्छा है ये सब? तो रावत कहता है आखिरकार तुम्हारे कहने का क्या मतलब है? तो नोब कहता है हम लोग आदमी हैं, अगर हमसे आगे हमारी वाइफ निकल गई तो हमें कैसा लगेगा, अगर हमारी वाइफ हमसे ज्यादा काम करने में काबिल हुई और उसकी ही सिर्फ तारीफ हुई तो फिर हम क्या करेंगे और हमें कैसा लगेगा जब उनकी तारीफ होगी और हमारी कुछ भी नहीं, और जब वो लोग हमारे काम में टांग अड़ाएंगे तो हम लोग कुछ कह भी नहीं पाएंगे। तो बताओ तुम लोगों को कैसा लगेगा जब तुम लोगों के साथ इतना बड़ा अत्याचार होगा, आखिरकार हम लोग आदमी हैं, हमें बुरा लगेगा ही ना। तो करण और रावत ये सब सुनकर तो पूरी तरह हैरान होते हैं, पर वो लोग इस बात पर ज्यादा ध्यान नहीं देते। आगे रोज करण का बहुत ही अच्छे से ख्याल रखती है। तो करण टेंशन में होता है। तो रोज कहती है क्या बात है? तो करण कहता है मैंने तुम्हें क्या कहा था कि ऑफिस की बात घर में नहीं होगी, हम लोग अपने पर्सनल और प्रोफेशनल मैटर को अलग अलग रखेंगे। तो रोज कहती है ठीक है। वेल आपको यहाँ पर इन दोनों कपल की ढेर सारी मस्ती भी देखने को मिलेगी। आगे रोज भी ऑफिस आ जाती है। तो करण बहुत ही अच्छे प्रोजेक्ट पर प्रेजेंटेशन दे रहा होता है और उसका प्रेजेंटेशन बहुत ही अच्छा भी होता है। तो सारे लोगों को उसका प्रेजेंटेशन अच्छा भी लगता है। तो नकुल कहता है क्या आप सभी लोग करण के इस प्रेजेंटेशन से सहमत हैं? पर रोज इस सहमत में नहीं होती और कहती है, तो रोज कहती है हम इस प्रोजेक्ट को और भी अच्छा बना सकते हैं अगर हम इसमें ये सारी आइडियाज़ को ऐड कर दें। और रोज़ अपना ही प्रेजेंटेशन देने लगती है। तो बेचारा करण ये सब देखकर तो पूरी तरह पगला जाता है और अपनी वाइफ को रोकने की कोशिश करता है, पर रोज़ नहीं रुकती। तो नकुल कहता है तुम दोनों का ही प्रोजेक्ट बहुत ही अच्छा है, लेकिन ये बहुत ही अहम फैसला है, इसलिए मैं इस बारे में सोच समझ कर फैसला करूंगा। मैं तुम लोगों को कुछ दिनों बाद बताऊंगा कि मुझे किसका प्रेजेंटेशन अच्छा लगा, ठीक है। तो बेचारा करण ये सब सुनकर तो पूरी तरह बौखला ही जाता है और अपनी वाइफ को बाहर लेकर आता है और उससे इस बारे में बात करने की कोशिश करता है कि वो उसके काम में टांग क्यों अड़ा रही है, पर रोज उसकी बातें ही नहीं समझती और सबको हंसी मजाक में लेती है। तो बेचारा करण समझा समझा कर थक जाता है, पर उसके पल्ले कुछ भी नहीं पड़ता और रोज करण पर प्यार लुटाने लगती है। तो बेचारा करण ये सब देखकर तो और पगला जाता है। आगे करण वॉशरूम जाता है और अपना गुस्सा बाहर निकालने की कोशिश करता है और खूब चिल्लाता है कि तभी वहाँ पर नो पर रावत भी आ जाते हैं।
और उसके गुस्से को ठीक करने की कोशिश करते हैं। वेल, आपको यहाँ पर इन तीनों का फनी मोमेंट भी देखने को मिलेगा कि तभी वहाँ पर निम्मी आ जाती है तो नोब कहता है, तुम जेंट्स बाथरूम में क्या कर रही हो, क्या तुम्हें अकल नहीं है? तो निम्मी कहती है, मैं यहाँ पर गेम खेल रही हूँ, क्या तुम्हें दिख नहीं रहा? मैं कितनी कोशिश कर रही हूँ पोको मैन को पकड़ने की, पर मैं पकड़ ही नहीं पा रही। तो नोप उसे वहाँ से लेकर चला जाता है। आगे रोज करण के बालों को डाई कर रही होती है क्योंकि करण के बाल उजले हो रहे होते हैं। तो रोज करण को कहती है, मैंने तुम्हारे बालों में ड्राई लगा दिया है, पंद्रह मिनट बाद इसे धो लेना। तो करण कहता है ठीक है, पर करण धोता नहीं क्योंकि उसे नींद आ जाती है और बेचारा सीधा सुबह में ही उठता है। आगे जब रोज करण के बालों पर वो मेहंदी लगा हुआ देखती है तो वो कहती है, तुमने अपने बालों को नहीं धोया? तो करण कहता है, मुझे नींद लग गई थी इसलिए मैं सो गया, वैसे कुछ होगा तो नहीं ना? तो बेचारी रोज डर के मारे कुछ भी नहीं कहती। आगे करण जब अपने बाल धोकर आता है और अपने बाल की ऐसी दशा देखता है तो वो तो पूरी तरह पगला ही जाता है, पर वो रोज को कुछ भी नहीं कह पाता क्योंकि रोज बहुत ही डरी होती है और करण के सामने अपना क्यूट सा फेस बनाने लगती है। तो बेचारा करण कुछ भी नहीं कह पाता। आगे करण उसी हालत में ऑफिस जाता है तो सारे लोग उसका मजाक बनाते हैं। आगे नकुल उस प्रोजेक्ट का फैसला सुनाता है और सबको बताता है कि रोज का प्रोजेक्ट अच्छा था। तो करण को इस बात पर बहुत ही गुस्सा आता है। वो कहता है, जब मैं इस कंपनी को कोई फायदा ही नहीं करवा रहा तो मैं ये कंपनी छोड़ रहा हूँ और मैं अब से अपनी कंपनी खोलूंगा। और करण सबको बोलता है कि कौन मेरे साथ इस कंपनी को छोड़कर जाएगा, तो सब अपना मुंह झाँप लेते हैं। लेकिन आगे करण जब इतनी अच्छी स्पीच देता है तो रावत उस स्पीच में पूरी तरह खो जाता है और वो भी करण के साथ जॉब को छोड़ देता है। इधर नूना प्रेग्नेंट हो जाती है तो रावत ये सब सुनकर बहुत ही खुश होता है, लेकिन उसे डर भी लग रहा होता है कि अगर वो नूना को ये बात बता देगा कि उसने जॉब छोड़ दी है तो नूना उसका क्या हाल करेगी वो सोच भी नहीं सकता। लेकिन बेचारा डरते डरते नूना को ये बात बता देता है तो नूना उसका अच्छे से स्वागत करती है और उल्टा मुंह फुला लेती है। इधर निम्मी पर गेम का पूरी तरह नशा छा गया होता है, जिस चक्कर में वो नोब पर भी ध्यान नहीं देती और नोब को इसी बात पर निम्मी पर बहुत ही गुस्सा आता है, पर वो निम्मी को कुछ भी नहीं कह पाता क्योंकि निम्मी उसकी बात ही नहीं सुनती। आगे तीनों दोस्त फिर से एक जगह पर मिलते हैं और अपनी अपनी प्रॉब्लम एक दूसरे से शेयर करते हैं। तो सब एक दूसरे को समझाते ही हैं कि वो अपने प्यार के साथ थोड़ा कोऑपरेट करे, शायद उनकी लाइफ बेटर हो जाए। तो नोब को भी अकल आ जाती है कि निम्मी पर गेम का नशा उसी की वजह से हुआ है क्योंकि वो उसे पहले टाइम नहीं दे रहा था, जिस वजह से निम्मी गेम में पूरी तरह घुस गई। तो नोब डिसाइड करता है कि वो भी निम्मी के साथ गेम खेलेगा और निम्मी जैसे खुश रहेगी वो उसके साथ वैसे ही खुश रहेगा। इधर रावत नूना को बता देता है कि वो जॉब पर वापस जा रहा है, इसलिए अब वो उस पर गुस्सा ना करे। तो नूना भी रावत को माफ कर देती है और इन दोनों का भी पैचअप हो जाता है। अगली सुबह नकुल सबको बताता है कि उसने रावत को कंपनी में वापस ले लिया है, लेकिन वो करण को अपनी कंपनी में वापस नहीं लेगा क्योंकि करण ने बहुत ही एटीट्यूड के साथ कंपनी छोड़ा था, इसलिए अब वो जहाँ भी काम करे और अपना करियर बनाए उनसे उन्हें कोई भी मतलब नहीं है। तो बेचारा करण ये सब सुनकर पूरी तरह सैड हो जाता है। आगे करण को भी रियलाइज होता है कि रोज का ही प्रोजेक्ट सही था, चाहे वो रोज़ उससे आगे कितनी भी निकल जाए, पर वो उसकी परवाह करना नहीं छोड़ेगी और ना ही वो उससे प्यार करना छोड़ेगी। और लाइफ में तो छोटी मोटी प्रॉब्लम्स आती ही रहती है, हमें उन्हें फेस करना होता है। तो करण अपनी पोजीशन से खुश हो जाता है और रोज़ को एक अच्छी सी जगह पर लेकर जाता है और वहाँ पर जाकर उसे प्रपोज करता है। तो रोज़ कहती है, हमारी शादी तो हो गई है, क्या हम दोबारा शादी करने वाले हैं? तो करण कहता है, पहले हमारी शादी एक समझौता थी, उसमें हम दोनों की मर्जी नहीं थी, लेकिन ये शादी हमारी मर्जी से हुई है, तो क्या तुम मुझसे दोबारा शादी करना चाहोगी? तो रोज़ कहती है हाँ, और दोनों एक दूसरे को रिंग पहना लेते हैं और एक दूसरे को टाइट हग करते हैं और यहीं पर ये ड्रामा खत्म होता है। वेल, आपको ये ड्रामा कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो एक लाइक ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल ना भूले।